दोस्तों, आज हम रक्षाबंधन की बहुत ही स्पेशल स्वीट बनाने वाले हैं, जिसे Ghevar बोलते हैं। और ये देखने में आपको लगता होगा इसे बनाना बहुत कठिन होगा, लेकिन दोस्तों आज मैं आपको ऐसी टेक्निक और ऐसे मेथड बताऊंगा जिनसे आप इस Ghevar को बहुत ही आसानी से बना सकते हैं और अपने घर पे ही बना सकते हैं। और कोई भी स्पेशल इसके लिए बाहर से कोई चीज़ नहीं लानी, कोई पॉट नहीं लाना। आप अपने घर में ही जो आपके पॉट रहते हैं, जो बर्तन होते हैं, उन्हीं में आप आसानी से बना सकते हैं। ये Ghevar मैंने घर पे ही बनाया है, ये आप देख सकते हैं, ये बिल्कुल हलवाई जैसा परफेक्ट Ghevar बनके तैयार हुआ है। तो दोस्तों आप भी अपने घर पे बना सकते हैं, तो इसके लिए आप वीडियो को पूरी ज़रूर देखिएगा। इस रेसिपी को परफेक्ट तरीके से बनाने के लिए दोस्तों इस वीडियो से पूरे मेथड और पूरे मेजरमेंट को ज़रूर आप देखिएगा। और जहां मेजरमेंट में प्रॉब्लम आएगी तो आपकी रेसिपी में प्रॉब्लम ज़रूर आएगी। फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों ये 80 एम एल घी लिया है और ये वाला जो पार्ट है इस रेसिपी का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है। इस घी को हमें मक्खन में कन्वर्ट करना होता है। इसके लिए दोस्तों घी को आइस क्यूब के साथ मथना पड़ता है और एक दो मिनट के बाद ही ये जो घी है बिल्कुल मक्खन की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा और एकदम वाइट कलर का हो जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं बिल्कुल जो बिलोने से घी निकलता है, जो मक्खन निकलता है, बिल्कुल उसी की तरह ये मक्खन बन गया है और यही हमें चाहिए। अब ये बर्फ के पीसेस निकाल देंगे और जो भी पानी इसमें होगा वो निकाल देंगे। अब इसके बाद दोस्तों इसमें 200 ग्राम मैदा ऐड कर देंगे और मैदा को इस मक्खन में अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। यदि आपके घर मिक्सी हो तो ये वाली प्रोसेस मिक्सी के अंदर भी कर लेते हैं, आ, मक्खन में घी को कन्वर्ट कर लेते हैं और उसमें मैदा डाल के उसी में उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं।
तो दोस्तों इस रेसिपी के ये सारे स्टेप ज़रूर आप फॉलो करिएगा। और अब इसमें दोस्तों 100 एम एल दूध ऐड कर देंगे और ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप दूध नहीं ऐड करना चाहते हैं तो कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, एकदम Ghevar आपका परफेक्ट बनेगा। अब इसमें पानी ऐड करके और विस्कर से इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है और तब तक चलाते रहना है जब तक इसमें जो गुठली या लंग्स होती हैं वो बिल्कुल ख़त्म नहीं हो जाएं। इसके लिए दोस्तों बिल्कुल ठंडा पानी चाहिए, ये बैटर तभी परफेक्ट तरीके से बनेगा। 200 ग्राम मैदा में 600 से 700 एम एल पानी ऐड करना होगा, तो धीरे धीरे ऐड करते जाएंगे। तो इस तरीके से इसे मिक्स कर लेना है। तो इसका बैटर बिल्कुल फाइन बैटर हमें बनाना है। तो ये आप देख सकते हैं बैटर बिल्कुल लिक्विड फॉर्म में बनके तैयार हो गया। तो इसी तरीके का हमें चाहिए और इस तरीके का बनेगा तभी Ghevar परफेक्ट तरीके से बनेगा। अब इसके साथ साथ दोस्तों इधर Ghevar के लिए रबड़ी भी तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने एक लीटर दूध, अमूल का एक लीटर दूध लिया है।
अब मीडियम फ्लेम पर इसे 10 से 15 मिनट तक गर्म करना है और जब ये दूध जलकर आधा हो जाए उस समय इसमें 100 ग्राम चीनी ऐड कर देनी है, क्योंकि रबड़ी मीठी चाहिए तो इसमें चीनी पहले ही ऐड कर देंगे। और इसी के साथ साथ दोस्तों Ghevar के लिए चाशनी बनाने के लिए भी इधर दो कप चीनी मैंने डाली है और इसके साथ साथ दो कप पानी भी इसमें ऐड कर देंगे। ये Ghevar आपको कितना मीठा चाहिए ये आपकी चाशनी पे डिपेंड करेगा। चाशनी में पानी की मात्रा कम कर देंगे तो ज़्यादा मीठा होगा और पानी की मात्रा बढ़ा देंगे तो मिठास कम आएगी। तो आपको जैसा चाहिए उसी हिसाब से आप कर सकते हैं। और ये चाशनी दोस्तों 10 से 12 मिनट में बनके तैयार हो जाती है। और मीडियम फ्लेम पर इसे गर्म करेंगे। जब इसमें से अच्छी तरह से ये इस तरीके से झाग उठने लग जाएं तो तब उंगली पे लेके और ऐसे चेक कर लेंगे। जब एक तार बन रहा हो तो हमें एक तार की चाशनी चाहिए, बिल्कुल परफेक्ट होती है। Ghevar का बेस तैयार करने के लिए भगोनी, कढ़ाई या कुकर तीनों में से किसी भी पॉट को हम ले सकते हैं। तो ये मेरे पास छोटी भगोनी है, तो छोटी भगोनी में बेस अच्छी तरह से बन जाता है। तो इसमें ऑयल कर लेंगे और ऊपर से एक इंची ऑयल को डाउन रहने देंगे दोस्तों। और अब इसमें धीरे धीरे ये बैटर इस तरीके से डालते रहेंगे। तो थोड़ी थोड़ी मात्रा डालनी है, तो मैं चमचे से डाल रहा हूँ, लेकिन बहुत अच्छी तरह से यह डालना है। तो आधा लीटर या एक लीटर की कोल्ड ड्रिंक की जो बोतल आती है उसके ढक्कन में छेद करके और बोतल में ये वाला बैटर भर लो और वो धीरे धीरे डालो, तो उससे और अच्छी तरह से ये बेस बनता है और डालने में भी आसानी रहती है। तो ये आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से डालते रहेंगे और बीच में ये बंद हो जाए तो इसके छेद को किसी स्टिक से इस तरीके से हम खोलते रहेंगे और फिर इसमें बैटर ये डालते रहेंगे। तो इसमें पाँच चमचे मैंने डाले हैं, तो धीरे धीरे करके पाँच चमचे डाल दिए। और इसके बाद जो फ्लेम है, फ्लेम को मीडियम रहने देंगे। तो जब ये हल्का ब्राउन हो जाए तब इसको बेस को बाहर निकाल लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से कर लेंगे। अब ये बेस मेरा बनके तैयार हो गया। अब इसे स्टिक से निकाल लेंगे और इसमें जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है उसको इसमें निकाल लेंगे और बाकी का कुछ रह जाए तो एक जाली के ऊपर रखते हैं। अब जो भी इसमें एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो नीचे गिर जाएगा। अब इसी तरीके से दोस्तों और भी बेस बना के तैयार कर लेते हैं।
तो Ghevar बनाना दोस्तों बहुत ही आसान है, बिल्कुल भी कठिन नहीं है, आपको लगता होगा, लेकिन आप मेरे मेथड से एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा, बहुत ही आसानी से बन जाता है और एक घंटे के अंदर आप ये सारा काम कर लोगे और इतने बेस बना के तैयार कर लोगे। तो 200 ग्राम मैदा में पाँच बेस बन के तैयार हो गए। दोस्तों छः सौ रुपये किलो वाले Ghevar को आप घर पे केवल सौ रुपये में बना के तैयार कर सकते हैं और वो भी बिल्कुल हाइजेनिक तरीके से। तो आप घर पे एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा और मैंने जो मेथड बताई ये सारे मेथड फॉलो ज़रूर करिएगा, नहीं तो बाद में ये मत कहना कि हमारा Ghevar अच्छी तरह से नहीं बना। आपकी एक मिस्टेक Ghevar को बिगाड़ देगी। तो ये हमारा बेस बन के तैयार हो गया। तो ये आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बना है और आपको हलवाई जैसा ये दिख रहा होगा। तो ये आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट हमारा बना है। अब इसमें जो एक्स्ट्रा ऑयल है तो हमने जाली के ऊपर रख दिया है, तो धीरे धीरे नीचे निकल जाएगा। तो ये मैंने पांच बेस बना के तैयार कर लिए हैं। तो 200 ग्राम जो मैदा लिया था उससे पांच बेस बन के तैयार हो गए। अब इनको कंप्लीट हम तैयार करते हैं तो लगभग डेढ़ से पौने दो किलो के अप्रोक्स ये Ghevar बन के तैयार हो जाएगा। अब दोस्तों इसको गार्निश करने के लिए ये ड्राई फ्रूट चॉप कर लेते हैं। तो ये मैंने बादाम लिए हैं और काजू हैं और इसके साथ साथ पिस्ता हैं, तो इनको हम चॉप कर लेंगे। और अब दोस्तों जो चाशनी बना के तैयार की थी उस चाशनी को बेस के ऊपर डालेंगे। तो इस तरीके से बेस के ऊपर फैला देंगे चारों तरफ से, जैसे चाशनी बेस के जालियों में अच्छी तरह से भर जाए। और चाशनी को आप अपने अकॉर्डिंग तैयार कर सकते हैं, आपको जिस तरीके का मीठा चाहिए चाशनी उसी तरीके से तैयार हो जाती है। तो इधर दूसरा बेस मैंने रख लिया, इस पे भी हम चाशनी डालेंगे, इसे भी चाशनी से भर देंगे। अब जो भी एक्स्ट्रा चाशनी इसमें जाएगी वो नीचे निकल जाएगी और बेस अलग निकाल के हम रख देंगे और उसको रबड़ी से गार्निश कर लेंगे। अब इस पे रबड़ी लगाते हैं। अब चारों तरफ इसको चम्मच की सहायता से ऐसे फैला देंगे और रबड़ी हमारी बिल्कुल हाइजेनिक तरीके से बनी है, बिल्कुल प्योर है। जबकि त्योहार पे बाज़ार में जो मावा आता है वो बहुत मिलावटी होता है और स्वास्थ्य के लिए भी सही नहीं होता। तो आप अपने घर पे ही पूरा सामान तैयार करना ये। तो अब दोस्तों इसे पिस्ता जो चॉप किए हुए हैं अब उनसे गार्निश किया, इसके साथ साथ बादाम।
और अब जो काजू के पीस हैं, हाफ पीस, अब उससे इसे गार्निश कर लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं दोस्तों, अब ये गार्निश होने के बाद बिल्कुल परफेक्ट तरीके से यह घेवर हलवाई जैसा दिखाई दे रहा है और देखने में एकदम मस्त दिखाई दे रहा है। अब इसी तरीके से जो भी हमारे बेस थे सभी बेस को हम तैयार कर लेंगे। पहले रबड़ी डालेंगे, इसके बाद इसके ऊपर जो भी ड्राई फ्रूट चॉप किए हैं उनसे इसे गार्निश कर लेंगे। तो इस तरीके से गार्निश कर लेने। तो ये आप देख सकते हैं दोस्तों, बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। जब हम किसी काम को करते नहीं हैं तो वो हमें कठिन दिखाई देता है, लेकिन जब हम उसको करने की ठान लेते हैं तो वो काम बहुत आसान हो जाता है और धीरे-धीरे करते हुए एक्सपीरियंस आता है, तो कोई दिक्कत नहीं। मैं जेंट्स होके इसे बना सकता हूँ तो आप आ, मेरे भाई हों या बहन हो, आप भी बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं। तो सभी दोस्तों से मेरी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। और दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। और भी अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ। Bye bye.